Welcome to next exam. आज है 17 अप्रैल 2023 और 17 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हाथी बचाओ दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 16 अप्रैल को हाथी बचाओ दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हाथियों के सामने आने वाली समस्याओं का संज्ञान लेने के लिए हर साल 16 अप्रैल को हाथी बचाओ दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 16 अप्रैल को ही आवाज के महत्व के लिए वर्ल्ड वॉइस डे भी मनाया जाता है। तो 16 अप्रैल को ये दो इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं। 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया था और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस भी मनाया जाता है। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम थी वन हेल्थ वन फैमिली। अच्छा, 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया और 11 अप्रैल को ही विश्व पार्किंसंस दिवस मनाया गया। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया और 15 अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया गया। तो अप्रैल में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में the great bank robbery NPS scams and the future of regulation पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है बी पट्टाभिराम ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस बुक का नाम आप याद कर लीजिए, the great bank robbery, NPS scams and the future of regulation. इसमें 1947 के बाद के 11 प्रमुख घोटालों का वर्णन किया गया है। अच्छा, अभी नंदिनी दास ने कूटिंग इंडिया नामक नई पुस्तक लिखी है। पीयूष बाबेल ने नई पुस्तक गांधी सियासत और सांप्रदायिकता लिखी है। वाणी त्रिपाठी ने अपनी पहली पुस्तक why can't elephant be red लिखी है। Basu Chatterjee and middle of the road cinema नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है। इसे अनिरुद्ध भट्टाचार्य ने लिखा है। फूलंगे नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसे लेखनाथ छेत्री ने लिखा है। और डॉक्टर एस ए हसन के द्वारा लिखी गई पुस्तक वॉर एंड वुमेन का विमोचन भी किया गया। तो ये अभी रिसेंट बुक्स हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को कहाँ से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है? तो अभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती पर 14 अप्रैल को नई दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से एक भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये अंबेडकर जी से जुड़े हुए स्थानों पर ये ट्रेन जाएगी और लोगों को इन स्थानों का भ्रमण कराएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने नवाचार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए रक्षा पीएसयू के साथ साझेदारी की है? तो अभी आईआईटी कानपुर ने नवाचार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए रक्षा पीएसयू के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। रक्षा पीएसयू यानी कि एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के साथ आईआईटी कानपुर ने नवाचार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए ये साझेदारी की है। अच्छा, आईआईटी की बात है तो अभी टचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम विकसित करने के लिए आईआईटी बॉम्बे ने यूआईडीएआई के साथ साझेदारी की। आईआईटी मद्रास ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए उपकरण विकसित किया है। आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु IITR double zero six nine three की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनसीटीएडी की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो यूएनसीटीएडी यानी कि United Nation Conference on Trade and Development, इसकी अभी एक रिपोर्ट आई है और इसके अकॉर्डिंग फाइनेंस ईयर 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 6% रहने का अनुमान है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब यूएनसीटीएडी इसकी स्थापना कब हुई थी? 1964 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? राबिका सिमसन। कौन है? राबिका सिम्पसन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केनरा बैंक और भारत बिल पे ने किस देश में भारतीय प्रवासियों के लिए सीमा पार बिल भुगतान के लिए समझौता किया है? तो अभी केनरा बैंक और भारत बिल पे ने ओमान में भारतीय प्रवासियों के लिए सीमा पार बिल भुगतान के लिए समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ओमान, तो ये है मैप में ओमान। ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट। ओमान की करेंसी क्या है? ओमानी रियाल। और ओमान की प्रेजेंट टाइम पे सुल्तान कौन है? हैथम बिन तारिक। कौन है? हैथम बिन तारिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सतलुज जल विद्युत निगम किस देश में छह सौ उनहत्तर megawatt lower Arun hydro project बनाने जा रहा है? तो S J B N L यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड, ये अभी नेपाल में छह सौ उनहत्तर megawatt lower Arun hydro project बनाने जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नेपाल, तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। और नेपाल के अभी नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? रामचंद्र पौडेल। अच्छा, अभी घोड़ों का त्योहार घोड़े यात्रा नेपाल के ललितपुर में मनाया गया। नेपाल के नए राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल चुने गए। नेपाल संयुक्त राष्ट्र के शांति निर्माण आयोग का सदस्य बना है। Chief election commissioner Rajiv Kumar को नेपाल के चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया और क्रिकेटर मनोज प्रभाकर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है। अच्छा, इंडिया और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो इंडिया और नेपाल के बीच में सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जे ट्वेंटी वित्त मंत्रियों की दूसरी बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये अभी वाशिंगटन डीसी में आयोजित हुई है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी किस देश की चार दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर गई हैं? तो हमारी विदेश राज्य मंत्री हैं मीनाक्षी लेखी, ये अभी क्रोएशिया की चार दिवसीय यात्रा पर गई हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये अभी क्रोएशिया और फिर स्लोवेनिया जाएँगी। अब क्रोएशिया, तो ये है मैप में क्रोएशिया। क्रोएशिया की कैपिटल क्या है? जाग्रेब। क्रोएशिया की करेंसी क्या है? यूरो। और क्रोएशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जोरान मिलानोविक। कौन है? जोरान मिलानोविक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएचएआई ने कहा वन के प्रवेश मार्गों पर फास्टैग आधारित भुगतान प्रणाली लागू की है? तो national highway authority of India ने नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व में प्रवेश के सभी पॉइंट्स पर फास्टैग आधारित भुगतान प्रणाली लागू की है? ये नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में फैले हुए हैं। तो इसका आंसर होगा तेलंगाना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। अभी भारत की सबसे ऊंची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण तेलंगाना में किया गया। इसकी ऊंचाई है 125 फीट। अभी तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है। तेलंगाना में समता कुंभ शुरू हुआ है और तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपने प्रयुक्त वाहनों के लिए ए मार्केट प्लेस लॉन्च किया है? तो अभी अशोका लीलैंड ने अपने प्रयुक्त वाहनों के लिए ए मार्केट प्लेस लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोन पे ने यूएस स्थित इक्विटी फर्म से कितने मिलियन डॉलर का निवेश प्राप्त किया है? तो अभी फोन पे ने यूएस स्थित एक इक्विटी फर्म से 100 मिलियन डॉलर का निवेश प्राप्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब फोन पे इसकी स्थापना कब हुई? 2015 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? समीर निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टीसीजी अनादोलु किस देश का सबसे बड़ा युद्धपोत और दुनिया का पहला ड्रोन वाहक बना है? तो टीसीजी अनादोलु ये तुर्की का सबसे बड़ा युद्धपोत और दुनिया का पहला ड्रोन वाहक बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब तुर्की, तो अब इसे तुर्की कहते हैं। तुर्की की कैपिटल क्या है? अंकारा। इसकी करेंसी क्या है? टर्किश लीरा। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रिसेप तैयब एर्दोगन। कौन है? Recep Tayyip Erdogan. Next question है, हाल ही में सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार फाइनेंस ईयर 2023 में किस राज्य ने एमपी लेड्स फंड का सबसे अच्छा उपयोग किया है? तो सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार फाइनेंस ईयर 2023 में गुजरात ने एमपी लेड्स फंड का सबसे अच्छा उपयोग किया। तो उस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एमपी लेड्स, ये माइंड में क्लिक कर गया होगा। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Member of parliament local area development scheme. इसका सबसे अच्छा उपयोग गुजरात ने किया। अब गुजरात तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अभी गुजरात की वरडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है।
Justice Sonia Gokani Gujarat high court की मुख्य न्यायाधीश बनी है। राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस अहमदाबाद में आयोजित हुई है और पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबाइल यूनिट की शुरुआत गुजरात में की गई। अच्छा, गुजरात में गिर नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थुल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में पहला रेड जार नियुक्त किया गया? तो अभी न्यूयॉर्क शहर में पहला रेड जार नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। न्यूयॉर्क के मेयर ने पहला रेड जार नियुक्त किया है। एक्चुअल में न्यूयॉर्क में चूहों की आबादी एकदम से बढ़ने लगी है। यहाँ पे प्रति चार व्यक्तियों पर अनुमानित एक चूहा हो गया है। तो इन पर नियंत्रित करने के लिए न्यूयॉर्क शहर में पहला रेड जार नियुक्त किया गया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया? तो अभी तेलंगाना में भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश राज्य दिवस कब मनाया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.